नमस्कार दोस्तों, उम्मीद करते हैं कि आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे। भारतीय डाक विभाग के द्वारा 45 दिन का जो इंटर्नशिप है ना, उसके लिए यहाँ पे आवेदन जो है शुरू किए जा रहे हैं। इसमें अगर आपने स्नातक में एडमिशन लिया हुआ है, एक वर्ष आपका कंप्लीट हो गया या फिर आप अध्ययन कर रहे हैं, तो आप जो है सीधे यहाँ पे इंटर्नशिप के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसमें जो है विभिन्न प्रकार के कामों के लिए जो है आपको ट्रेनिंग दी जाएगी, यानी कि इंटर्नशिप आप यहाँ पे करेंगे। इसमें बेसिकली जो है जो भी डाक विभाग के काम होते हैं अलग अलग प्रकार के, उसके बारे में आपको जानकारी देखने को मिलेगा। जो भी वर्किंग लोग होते हैं उनके साथ आपको काम करना होगा, तो कहीं ना कहीं आपके पास अनुभव होगा। और जो भी लोग इंटर्नशिप करेंगे उनको जो इंटर्नशिप का जो एक सर्टिफिकेट देखने को मिलेगा, जिससे भविष्य में कभी भी किसी प्रकार की कोई भर्ती आती है, इंटर्नशिप मांगता है, तो उसमें आप लगाकर जो है भर्ती भी हो सकते हैं। तो कैसे जो अप्लाई करना है, कौन लोग अप्लाई करेंगे, किस तरह से क्या होने वाला है, पूरी जानकारी हमने इस वीडियो में शेयर करने की कोशिश किया हुआ है। तो प्लीज़ वीडियो शुरू से अंत तक लेकर जरूर देखेंगे और वीडियो थोड़ा सा अच्छा लगे प्लीज़ वीडियो को लाइक करेंगे। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं।
बताया गया है कि डाक विभाग के विभिन्न क्षेत्रों में 45 दिनों तक का इंटर्नशिप के लिए जरिए अनुभव प्राप्त करने का, सीखने का अवसर प्रदान कर रहा है। यानी कि जो डाक विभाग है ना, आपको 45 दिनों का इंटर्नशिप का जो है मौका यहाँ पे दे रहा है। बिहार में फिलहाल लगभग दस हज़ार डाकघर है। विभाग से मिली जानकारी के अनुसार डाकघरों के माध्यम से युवा शक्ति का प्रभावी प्रयोग, वित्तीय समावेशन, ई कॉमर्स व आपूर्ति श्रृंखला प्रबंधन, लॉजिस्टिक स्पेस डिजाइन आदि के क्षेत्र में भारतीय डाक की पहलों के लिए मददगार होगा। यानी कि देखेंगे तो यहाँ पे कई सारे जो है आपको सब्जेक्ट दिए गए हैं, जिसमें अगर आप जानकारी लेना चाहते हैं, एक ट्रेनिंग लेना चाहते हैं इंटर्नशिप के माध्यम से, तो आप जो है भारतीय डाक के द्वारा ले सकते हैं। ठीक है, बताया गया है कि डाक निदेशालय और डाक सर्कलों सहित डाक विभाग में प्रशिक्षु के रूप में कार्यरत युवाओं को सरकार की कार्यप्रणाली, विशेषकर नागरिक केंद्रित सेवाओं की डिलीवरी और वित्तीय समावेशन के क्षेत्र में क्षेत्र के बारे में अनुभव प्राप्त होगा। यानी कि ये जो एक प्रकार का समझिए कि आप अनुभव प्राप्त करेंगे ट्रेनिंग लेकर। ठीक है, सरकार की कार्यप्रणाली के बारे में जानकारी भविष्य में प्रशिक्षुओं के हितों और करियर को आगे बढ़ाने में सहायक होगी। इंटर्नशिप के लिए आवेदक को भारतीय नागरिक होना चाहिए। यानी कि अगर आप इंटर्नशिप में भाग लेना चाहते हैं तो आप भारतीय नागरिक हैं तो यहाँ पे फॉर्म को भरेंगे। ठीक है, और साथ ही साथ बताया गया है कि यूजीसी से मान्यता प्राप्त कॉलेज और संस्थाओं में अध्ययन कर स्नातक की वे छात्र जिन्होंने कॉलेज के न्यूनतम एक वर्ष की शिक्षा पूरी कर ली हुई है। यानी कहीं भी आप ग्रेजुएशन में एडमिशन लिए हुए हैं और आपका जो है एक वर्ष कंप्लीट हो गया है, सेकेंड ईयर में आप हैं, तो आप यहाँ पे फॉर्म को भर सकते हैं। ठीक है, यानी कि ग्रेजुएशन यहाँ पे कंप्लीट नहीं चाहिए, आपने एक साल ग्रेजुएशन जो है कर लिया हुआ है, दूसरे साल में आप पढ़ाई कर रहे हैं, तो आप यहाँ पे फॉर्म को भर सकते हैं। ठीक है, यही क्राइटेरिया है। आपका उम्र जो है अठारह से लेकर चालीस के बीच में होनी चाहिए, तो आप यहाँ पे फॉर्म को भरेंगे। ठीक है, बताया गया है कि जिनकी शैक्षणिक पृष्ठभूमि अच्छी उन्हें प्राथमिकता दी जाएगी। तीस से पैंतालीस दिन के अवधि का जो है आपका इंटर्नशिप यहाँ पे होने वाला है। ठीक है, आवेदन आमंत्रित करने संबंधित नोटिस में कहा गया कि इंटर्नशिप की अवधि 30 से लेकर 45 दिन तक की हो सकती है।
डाक निदेशालय का प्रोग्राम डिवीजन या डाक सर्कल इंटर्नशिप की अवधि के दौरान प्रशिक्षुओं को केवल आधे दिन के लिए भी नियोजित कर सकता है। इंटर्नशिप की अपेक्षित अवधि अवधि को संतोषजनक ढंग से पूरी नहीं कर पाने वाले जो भी इंटर्नशिप होंगे उनको जो है प्रमाण पत्र जारी नहीं किया जाएगा। यानी कि इन्होंने साफ साफ कहा हुआ है कि अगर आप सही से अपना काम नहीं करते हैं, सही से नहीं सीखते हैं, संतोषजनक नहीं पाए जाते हैं, तो आपको जो है प्रमाण पत्र नहीं मिलेगा। और वो जो चयनित आवेदक होंगे उनको जो है पर्यवेक्षक विभाग अध्यक्ष या प्रधानाचार्य से एक पत्र प्रस्तुत करना होगा जिसमें संस्थान में छात्र की वर्तमान स्थिति और संबंधित अवधि जिसके लिए उसका चयन किया जाना है के बारे में इंटर्नशिप कार्यक्रम में भाग लेने की अनुमति के लिए अनापत्ति प्रदान करने का उल्लेख भी जरूरी होगा। ठीक है, तो इन्होंने सभी जानकारी इसमें बता दिया हुआ है। बाकी आवेदन करना चाहते हैं तो इन्होंने बताया हुआ है कि माई भारत पोर्टल के माध्यम से जो आवेदन है वो कर सकते हैं। साथ ही वे सभी छात्र भी इसके लिए पात्र हैं जिन्होंने न्यूनतम एक वर्ष की पढ़ाई पूरी कर ली है या फिर कॉलेज छोड़ दिया है। मतलब कि अगर आप मान लीजिए स्नातक में कम से कम जो है एक वर्ष की पढ़ाई करके आपने कॉलेज छोड़ दिया हुआ है तो भी आप यहाँ पे आवेदन कर सकते हैं। ठीक है, अन्य मापदंड व शर्तें माई भारत पोर्टल के दिशा निर्देश के अनुसार होगी। जिन अभ्यर्थियों को इंटर्नशिप के लिए इच्छित क्षेत्र में अनुभव प्राप्त है वह जिसकी शैक्षणिक पृष्ठभूमि अच्छी है उन्हें प्राथमिकता दी जाएगी, इन्होंने साफ साफ कहा हुआ है। ठीक है, अब इसका जो आवेदन है ना, जो माई भारत पोर्टल है उसके माध्यम से किया जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे माई भारत हम सर्च करके आपको दिखाते हैं। देखिए ये वाला पोर्टल है, तो यहाँ से इनका आवेदन किया जाएगा। अगर आप लोग कहेंगे तो हम एक अलग से वीडियो लाएंगे, बताएंगे कैसे जो है आपको आवेदन करना है। ठीक है, तो इस तरह से मैंने जो है पूरी जानकारी बता दिया हुआ है। बाकी मैंने इस पेपर को जो हमारा टेलीग्राम है, व्हाट्सअप है, वहाँ पे हमने सेंड कर दिया हुआ है। टेलीग्राम हो सकता है कि बैन होने वाला है तो हो जाए, तो आप लोग अभी तक व्हाट्सअप चैनल से ज्वाइन नहीं किए हुए हैं तो वहाँ पर जाकर जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा।
तो जैसे कि आपने देखा कि मैंने जो है पूरी जानकारी आपके साथ साझा करने की कोशिश किया कि किस तरह से क्या कुछ अपडेट है। फिर भी आपके मन में किसी प्रकार का कोई भी सवाल होगा इस वीडियो से रिलेटेड तो आप हमें कमेंट्स में कमेंट करके पूछ लीजिएगा। और जैसे ही इसका आवेदन करने का पूरा प्रोसेस जो है यहाँ पे शुरू हो जाता है तो आपको हम वीडियो बनाकर जानकारी उपलब्ध करवा देंगे। तो बस आज की इस वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक जरूर करें। Thank you very much.